किस किस को चाउमीन खाना पसंद है और किस किस को सोयाबीन? अगर हम इस दोनों को मिलाकर कुछ बनाएं तो कैसा लगेगा? तो पहले तो आप सभी को मेरे चैनल Homies cooking में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। तो चलिए आज हम बनाते हैं soya chow tikki. इसे बनाने के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ एक कप सोयाबीन और इसे हम गर्म पानी में थोड़ा सा नमक डालकर 10 मिनट के लिए भिगोने के लिए छोड़ देते हैं। और उसके बाद इसे हम कुछ इस तरह से निचोड़ते हुए ही इसे एक ब्लेंडिंग जार में डालेंगे और इसे हम दरदरा ही पीस लेंगे। तो चलते हैं इसे दरदरा पीसने के लिए। उसी वक्त हम डालेंगे इसमें दो उबला हुआ आलू और इसे हम एक स्माशर की मदद से इसे अच्छे से स्माश कर देते हैं। आलू डालने से क्या होता है ना, बहुत अच्छे से बाइंडिंग होता है। अब हमारा सोयाबीन भी दरदरा पीस कर आ चुका है। इसे हम इसी तरह से ही दरदरा ही पीसेंगे। अब हम इसके ऊपर डाल देते हैं दरदरा पिसा हुआ सोयाबीन और चॉप्ड किया हुआ अनियन। मैं यहाँ पर दो से तीन मीडियम साइज के अनियन ले रही हूँ और इसे हम फाइनली चॉप कर लेंगे। चॉप्ड किया हुआ गार्लिक। बहुत ईजी रेसिपी है दोस्तों, हर कोई बना सकते हैं पर बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। अब हम इसमें डालेंगे चॉप्ड किया हुआ ग्रीन चिली, स्वाद अनुसार नमक, half teaspoon red chilli flakes, half teaspoon धनिया powder, half teaspoon Kashmiri red chilli और हाफ टी स्पून गरम मसाला, दो टेबलस्पून बेसन से डालकर इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। बेसन हमें बाइंडिंग में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगा, इसीलिए हम इसमें बेसन ही डालेंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे जिससे कि वो अच्छे से बाइंडिंग हो जाए। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी है ना दोस्तों, प्लीज़ बिना कंजूसी के मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Please support me guys. अब हमारा मिक्सचर बिल्कुल रेडी हो चुका है। आप देख सकते हो इसका टेक्सचर बहुत ही ज़्यादा फाइन टेक्सचर है, बहुत ही ज़्यादा अच्छे से बाइंडिंग भी होगा। तो चलते हैं इसे अब हम tikki के शेप देंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा ही सोयाबीन मिक्सचर लेंगे और इसे हम हाथों की मदद से अच्छे से शेप देने के बाद इसे हम इस तरह से प्रेस कर देंगे। अब हमारा tikki का शेप बहुत अच्छे से आ चुका है और इसी तरह से ही हम सारे मिक्सचर को अच्छे से tikki का शेप दे देंगे। और अब हमें एक स्लरी बनाना होगा क्योंकि इसे हम आज चाव के साथ बनाने वाले हैं, इसलिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ दो टेबलस्पून मैदा, स्वाद अनुसार नमक और इसे हम थोड़ा सा पानी डालकर इसका एक थिक स्लरी बना लेंगे। आपने देखा ना कितना आसान रेसिपी है पर बनता बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो आप इसे एक बार अपने घर में ज़रूर ट्राई करना और सभी को खिलाना और सभी ने आपको क्या कहा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। अब हमारा स्लरी भी बिल्कुल रेडी है। मैं यहाँ पर चाव को अच्छे से बॉईल करके रखी थी और इसे हम इस तरह से स्प्रेड कर देंगे और एक tikki को लेंगे, इस स्लरी में डिप करेंगे। उसके बाद चाव के साथ कुछ इस तरह से हम रोल कर देंगे। इसे हम बहुत अच्छे से कवर करेंगे जैसे कि tikki चाव के साथ बहुत अच्छे से कवर हो जाए। इसी तरह से ही हम सारे tikki को रेडी कर देंगे।
tikki चाव के साथ अच्छे से कवर होना चाहिए। अब हमारा सारा tikki अच्छे से रेडी हो चुका है और इसी तरह से हमारा सारा tikki बहुत अच्छे से चाव के साथ कवर हो चुके हैं। तो चलते हैं इसे अब हम फ्राई करने के लिए। मैं यहाँ पर तेल को अच्छे से गर्म करके रख रही हूँ। आप इसे अपने टी टाइम में, स्नैक्स टाइम में ले सकते हो, बहुत अच्छा ऑप्शन है। जब भी शाम होता है ना, सभी को कुछ चटपटा खाने का मन करता है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कर लेना। अब हम गैस का फ्लेम मीडियम कर लेंगे और इसे हम तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। दो मिनट के बाद इसे अब हम उलट पुलट कर लेते हैं। आप देख सकते हो एक साइड थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन आ चुका है। अब हम इसे दूसरी साइड पका लेंगे, फिर से उलट पुलट कर लेंगे। दो तीन मिनट बाद आप देखिए कितना प्यारा सुनहरा कलर आया है, बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा है। टी टाइम में परफेक्ट ऑप्शन होता है आपका ये। आप स्नैक्स टाइम में इसे ज़रूर लेना, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा आपको। आपने देखा ना कितना जल्दी, कितना आराम से हमारा रेडी हो चुका है कि unique snack soya chow tikki. एक बार ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट में बताना इसका टेस्ट आपको कैसा लगा। ये बाहर से क्रिस्पी हो, अंदर से सॉफ्ट और इसका चटपटा टेस्ट आपको बहुत पसंद आएगा। यहाँ पर हमारा सारा tikki अच्छे से फ्राई हो चुका है। आप चाहे तो इसे तवे में भी सेक सकते हो, पर मैं यहाँ पर फ्राई कर रही हूँ। आपके ऊपर है, आप इसे चाहे तो सेक सकते हो या फिर फ्राई कर सकते हो। आपको जिस तरह से पसंद है आप उस तरह से ही बनाना। फ्राई करने से ज़्यादा क्रिस्पी बनता है। अब आपका soya chow tikki बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब हम इसे थोड़ा सा और चटपटा बनाते हैं। पहले तो मैं आपको इसका अंदर का टेक्सचर दिखाती हूँ। बाहर से कितना क्रिस्पी लग रहा है और अंदर भी उतना ही ज़्यादा सॉफ्ट है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा आपको। तो चलिए इसे अब हम और चटपटा बनाते हैं। इसके ऊपर थोड़ा सा और चाट मसाला स्प्रिंकलिंग कर लेंगे, इसे और भी ज़्यादा चटपटा बनेगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो अब आपका पेश है गर्मा गर्म soya chow tikki. सभी को खिलाए, सभी आपको क्या तारीफ बोले मुझे ज़रूर बताना। हाँ, आप इसे गर्मा गर्म ही सर्व करना। प्लीज़ मुझे सपोर्ट ज़रूर करना। Thanks for watching.